Hello friends, आपके YouTube channel MapBizad मैं आपको स्वागत है, तो जैसे कि आपको पता है कि मैं आपको mathematics campaign provide कर वाता हूँ, साथी साथ teaching certificate जो भी update होता है, वो भी मैं आपको provide कर वाता हूँ, साथी साथ जो भी मैं सीखता हूँ, वो आपके साथ share करता हूँ, ताकि आपके लिए भी helpful हो और आपको बताते वक्त मैं भी कुछ सीख सकूँ, तो जैसा कि आपको पता है कि BAC और B8 का जो result था, BAC और B8 और DL8 का जो Supreme Court का case something कुछ ऐसा चल दाता है, जिसके चलते आपको पता है कि बहुत सारी vacancy रुकी हुई थी और KBS PRT का result भी उसी की चलते रुका हुआ था, तो उसके लिए एक बहुत बड़ी updates है, updates यह है कि सुनने में यह आ रहा है, अभी official कुछ कहा नहीं जा सकता है, लेकिन जहां तक यह है, सुनने में यह आ रहा है कि आपका B8 को primary के लिए बाहर कर दिया गया है, और DL8 वाले ही जो है वो PRT vacancy के लिए eligible रहेंगे, ठीक है, तो एक छोटा से अपडेट था, बाकी क्या होता है कि KBS PRT में आपका B8 को बाहर किया जाएगा, कि नहीं किया जाएगा, क्या किया जाएगा, या फिर इसमें इंक्रूर किया जाएगा, एक बड़ official news आने के बाद ही जो है, वो सारे चीज़े कहे जाएगे, लेकिन फिलहाल यहीं समझ लिए कि साथ KBS PRT में आपका जो है वो डिये वोले को ही जो है अलाव किया जाएगा, तो इसका जो official copy जो है आपका, ये आपका Supreme Court का और KBS की तरफ से एक होता है न, official circular, वो जो है वो आप उस judgment को आने दिए, वो judgment जब आज आएगी, और सारे चीज़े जब क्लेरिफाइगा, जब हुआ है, क्या नहीं हुआ है, फिलाल जो है आप जो है एक थोड़ा सा bad news है, बेर वाले को लोगों के लिए, तो चीज़े आने दिजिए, clear way में, और सभी चीज़े होने दिए, जब clear way में सारी चीज़े आजाएगी, official आपको judgment का copy आजाएगा, और KBS की तरफ से official तो यही एक चोटा साफडेट है, बाकि जैसे ही कुछ और official update मिलता है, पता चलता है, तो मैं आपके साथ share करूंगा, और मैं आपके साथ share भी करता हूँ, ठीक है, तो चलिए, वीडियो पसंद आए, वीडियो का like दिजएगा, चैनल पर कुछ भी help में लिए तो चैनल को subscribe क आपके साथ share करता है, तो जलिए मिलता है नेक्स वीडियो में, तब तक कि भी जाहिन बंदे मातम, थैंक यू, थैंक यू for watching my video, थैंक यू friends.